महाराष्ट्र ताडोबा महुच्चव में पहुची कई देशों की सुन्दरियां, शाम को होगा मशूर कवी कुमार विश्वास का शोू। महाराष्ट्र के चंद्रपुर में फॉरस्ट मिनिस्टर सुधीर मुनगंटिवार की अगुवाई में ताडोबा महुच्चव, ताडोबा फेस्टिविल का आगाज हुआ। इसमें Miss World समेच साथ देशों की सुन्दरियों ने हिस्सा लिया। इस कार्यक्रम के दौरान वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन का संदेश दिया गया। इस मौके पर सिंगर श्रया घोशाल ने प्रस्तुती दी। महाराश्ट्र के चंद्रपुर में Wildlife Conservation को बढ़ावा देने के उद्देश्य से तीन दिवसिय ताडोबा महुचसव ताडोबा फेस्टिविल का आयोजन किया गया इसमें महाराश्ट्र के वन मंत्री सुधीर मुंगंतिवार ने कार्यक्रम का उद्घाटन किया इस आयोजन में विश्व सुन्दरी करोलिना समेत Miss India, Miss South Africa, Miss Australia, Miss United State of America, Miss Spain सहितकुल साथ देशों की सुन्दरियों ने हिस्सा लिया कार्यक्रम में एक्ट्रेस रवीना टंडन, रवीना टांडोन भी मौझूद थी उन्होंने कहा कि चंद्रपुर के ताडोबा में आकर उन्हें बेहत अच्छा लगता है कई बार वह ताडोबा में बाग, टाइगर देखने के लिए आई है अब बागों को उनके नाम से भी पहचानने लगी है इस कार्यक्रम में विशेश तौर पर बाग नृते का आयोजन किया गया था बाग के भेश में कलाकार बाग नृते पेश कर रहे थे चंद्रपुर के चांदा क्लब ग्राउंड पर आयोजित इसकार्यक्रम के दौरान प्रसित सैंड आर्टिस्ट सुदर्शन पतनायक का सैंड आर्ट शो का आयोजन किया गया सिंगर श्रेया घोशाल ने प्रस्तुती दी वहीं हजारों की संख्या में लोग मौजूद थे बता दे कि चंद्रपुर में स्थित ताडोबा टाइगर रिजव बागों के लिए मशूर है यहां देश विदेश से परियतक बागों को देखने के लिए आते हैं ताडोबा में 200 से भी ज्यादा बागों की संख्या है मानववन्यजीव संखर्ष रोकने और परियतन को बढ़ावा देने के उदेश्य से ताडोबा महुदसव के दौरान कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया आज शाम को कुमार विश्वास देंगे प्रस्तुती ताडोबा महुदसव एक मार्ज से तीन मार्ज तक होगा छोटे पौधों से भारत माता लिखकर गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज करने की कोशिश की जाएगी इसी के साथ शाम को मशूर कवी कुमार विश्वास ओइट कुमार विश्वास का कार्यक्रम रखा गया है वही तीन मार्ज को अभिनेत्री हेमा मालिनी और उनका ग्रूप नदियों पर आधारित गंगा बलेट नृति की प्रस्तुती देगा नागपूर पहुँचे प्रतियोगी डॉक्टर हेडगेवार स्मृती मंदिर में किये दर्शन मिस वर्ल्ट प्रतियोगिता के कुछ प्रतियोगी इन दिनों महराष्ट्र के नागपूर पहुँचे है ये प्रतियोगी यहां रेशम भाग स्थित डॉक्तर हेडगेवार स्मृती मंदिर पहुचे और आर असेस के डॉक्तर हेडगेवार और गोलवलकर गुरुजी की समाधी के दर्शन किये डॉक्टर हेडगेवार स्मृती भवन के दौरे की तस्वीरे मिस वर्ल्ट के ओफिशिल इंस्टाग्राम पेज पर शेर की गई है मिस वर्ल्ट प्रतियोगिता इस वर्ष भारत में आयोजित की जा रही है ग्रैंड फिनाले 9 मार्ज को होना है उससे पहले प्रतियोगी भारत की खास जगों का दौरा कर रही है डॉक्टर हेडगेवार स्मृती भवन से पहले प्रतियोगी चंद्रपुर में आयोजित ताडोबा महुदसव में भी शामिल हुए मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में हिस्सा लेने वाली 6 यूवा प्रतियोगियों ने मिस वर्ल्ड आर्गिनाइजेशन के प्रतिनिधियों के साथ स्मृती मंदिर परिसर का दौरा किया उन्होंने संग के कार्य और सेवा परियोजनाओं के बारे में जानकारी हासिल की संग के पदाधिकारी से चर्चा की और अपने सामाजिक कार्य के अनुभव के बारे में भी बताया